घर में पढ़ाई का महौल था अबबाजी ने भी हमेशा पढ़ाई पे जोर दिया वगर नोक्री नहीं मिली उनको मिली जिनकी को है पहचान थी रैसे भी अब नोक्रीयां आते ही कहा है मुल्क तरकी करे का तो नोक्रीयां निकलेंगी ना लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हा रही है कहती बाड़ी करके बच्चों को पढ़ा रहा हूँ पर क्या उनको भी मेरी तरह जीना पड़ेगा अब बस बहुत हो गया तराजू पे महर लगाएंगे खुद को आगे लाएंगे हल सिर्फ जमात इसलामी चलो बदले हालात देकर तराजू का साथ क्योंके हल सिर्फ जमात इसलामी